Hello friends, welcome to Vidhyakulam online classes. आज की क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं ईकाई का ank nikalna, कैसे किसी भी संख्या का ईकाई का अंक निकालते हैं। तो ये चारों प्रश्नों की मदद से आप लोग समझेंगे कि ईकाई का अंक कैसे निकालते हैं। तो सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि ईकाई का अंक, या इसी को एग्जाम में ध्यान रखिएगा एकक भी पूछता है कि एकक अंक ज्ञात कीजिए, तो कंफ्यूज ना होना, एकक को ही ईकाई का अंक बोलते हैं और इंग्लिश में इसे बोलते हैं unit digit. तो क्या होता है सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए। देखिए, कोई भी संख्या जैसे लिखी होती है, जैसे मैंने कहा ये संख्या लिखी है, ठीक है, तो जो पहला अंक होता है दाएं हाथ से, अब आप कहेंगे सर जी दायां बायां नहीं समझ में आता, तो देखिए जब कोई कुछ अच्छा काम करता है तो आप कैसे ऐसे चिन्ह बनाते हैं, बहुत बढ़िया। तो बस अब ये ध्यान रखिए, दायां डी से दायां और बी से क्या होता है बायां, डी से दायां बी से बायां। तो जब आप ऐसे करें और देखिए डी का चिन्ह बने, ये देखिए डी का चिन्ह बन रहा है, डी का चिन्ह, जिस हाथ से डी का चिन्ह बने वो दायां और जिस हाथ से बी का चिन्ह बने वो बायां। ये बात समझ में आ गई। अब आप समझ लेना हमेशा दाएं हाथ से पहला अंक जो होगा वो आपका कहलाता है ईकाई का अंक। तो आप लोगों को एकक अंक या ईकाई का अंक या unit digit समझ में आ गया। अब किसी भी संख्या का ईकाई का अंक निकालते कैसे हैं, क्वेश्चन कैसे देता है एग्जामिनर आपको, तो देखिए क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेगा। पहला क्वेश्चन लेते हैं, अगर मैं आपसे कहूं कि तीन गुणा पाँच, इसमें ईकाई का अंक क्या है, तो आप इसको गुणा करेंगे, कहेंगे सर तीन पचे पंद्रह, और ईकाई का अंक हमने पूछा ना, यानी केवल पहला अंक, दाएं हाथ से पहला अंक, तो ईकाई का अंक क्या आया पांच। अब देखिए ये नियम भी मैंने आप लोगों के लिए लिख दिया है ताकि कोई दिक्कत ना आए। तो देखिए दाएं हाथ का केवल पहला अंक लेना है, बाकी सब फालतू है। बस आपको ये ध्यान रखना है, आपको केवल क्या करना है, हर जगह से दाएं हाथ का केवल पहला अंक लेना है, बाकी सब बेकार है। तो पहला अंक देखिए, पहला अंक केवल ये है, दाएं हाथ से पहला अंक केवल ये है, दाएं हाथ से पहला अंक केवल ये है। तो आप कहेंगे सर ये सब क्या बेकार है? बिल्कुल बेकार है, इनका कोई जरूरत नहीं है। लिखा है ना दाएं हाथ से पहला अंक लें, बाकी सब फालतू है। तो आपने क्या पकड़ा, केवल तीन सात चार, इनका गुणा करना है ना। अब देखिए गुणा कैसे करते हैं, गुणा करेंगे तो तीन का गुणा सात में, तीन सत्ता इक्कीस, तो इक्कीस नहीं लेना है, आप क्यों बड़ा संख्या कर रहे हो, तीन सत्ते इक्कीस आया ना। तो हमने कहा बस आपको पहला अंक लेना है दाएं हाथ से, तो बस आपको केवल एक पकड़ना है। क्या पकड़ना है, एक। तीन सत्ते इक्कीस, इक्कीस ना पढ़ो, क्या पढ़ो, एक पढ़ो। तो तीन सत्ते इक्कीस मतलब एक, और एक का गुणा फिर चार में, तो एक का गुणा जब चार में करेंगे तो एक चौको कितना हुआ चार, तो ईकाई का अंक कितना आया चार। इस तरह से करना है, ये नहीं कि आप लोग पहले इक्कीस लिखें और फिर चार का और गुणा करें और फिर ऐसे गुणा भी कर रहे हैं, चार एक कम चार, चार दूना आठ, और फिर कह रहे हैं ईकाई का अंक चार। क्या जरूरत है करने की, टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हैं। ये गुणा वाला तो समझ में आ गया। अब ये वाला देखिए, लिखा है एक सौ बाईस और ऊपर लिखा है एक सौ तिहत्तर, यानी ये घात होती है, ठीक है। तो समझिए जरा, यदि किसी संख्या की खोपड़ी में दो से ज्यादा अंक हैं, मान लीजिए दो अंक हैं, एक अंक है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दो से ज्यादा अंक हैं तो क्या होगा। सबसे पहला काम तो अच्छा एक बात बताइए, यहाँ पर तो हमको केवल क्या पकड़ना है, दाएं हाथ से पहला अंक, यानी ये केवल हमको दो पकड़ना है ना, इसका मतलब इनका कोई मतलब नहीं है। तो यानी ये लिखा क्या है, अगर हम वास्तव में देखें तो केवल यही तो लिखा है, दो ऊपर एक सौ तिहत्तर, यही तो लिखा है ना, ठीक है। आप समझिए जरा, कह रहा है यहाँ पर कि अगर किसी संख्या की खोपड़ी में दो से ज्यादा अंक है तो दाएं हाथ से बाएं ओर जाते हुए केवल आपको दो अंक लेना है। कितना? दो अंक। ध्यान रखिए, जब कभी ऊपर घात चढ़ी हो ना, तो अब दो की घात एक सौ तिहत्तर लिखा है तो क्या तुम दो का एक सौ तिहत्तर बार गुणा कर पाओगे? नहीं कर पाओगे ना। तो इसके लिए लॉजिक होता है। क्या लॉजिक होता है? आपको केवल लास्ट से दाएं हाथ से बाएं हाथ की चलते हुए केवल दो अंक लेने हैं। केवल कितने अंक लेने हैं? दो अंक लेने हैं। यानी ये केवल इतनी बात लिखी हुई है, ठीक है। पूरे चरण इसीलिए लिख देते हैं कि अगर आप भूल जाते हैं तो आराम से केवल रिवीजन करके सारी चीजों को समझ सकते हैं। और उसमें क्या करना है, फिर आपको चार से भाग दे देना है। चार से क्या करना है, भाग दे देना है। तो तिहत्तर आया। अब जब हम इसको चार से भाग देंगे तो देखिए क्या होगा, चार एक कम चार, तीन बचा, तीन आया, चरु अठी बत्तीस, तो शेष कितना बचा, एक बचा। शेष कितना बचा, एक बचा। तो बस यही करना है, जो शेष बचता है संख्या की खोपड़ी में आप वही लिख दें। तो ये संख्या है, संख्या की खोपड़ी में देखिए, कहते नहीं है कि हमारी खोपड़ी में ना बैठो, तो बस ये खोपड़ी में अंक बैठा होता है, तो शेष को इसकी खोपड़ी में बैठा देना, यानी दो की घात एक। अब तो आप कर सकते हैं ना, तो दो की पावर एक क्या हुआ, दो, तो आंसर कितना आ गया, दो। तो बस यही इकाई का अंक हो गया। इकाई का अंक कितना आया, दो आया। यहां से इकाई का अंक कितना आया था, यहां से इकाई का अंक आया था चार। ये बात समझ में आई कैसे करते हैं। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि सर अगर मान लीजिए हमने इसको डिवाइड किया, जैसे हमने ये भाग दिया और ये पूरा पूरा कट जाए, शेष जीरो बचे, तब क्या करें? तो ध्यान रखिएगा, अगर चार से पूरा पूरा कट जाए ना तो खोपड़ी में चार ही लिखें, जीरो न लिखें। ये शेष जीरो नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे, चार ही लिखेंगे, ठीक है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जीरो एक छः पाँच के ऊपर कोई भी बैठा हो, इन अंकों को कोई फर्क नहीं पड़ता। बड़े निर्लज टाइप के लोग होते हैं, इनके ऊपर कोई भी आ जाए इनको कोई फर्क नहीं पड़ता, जो है वही रहते हैं। इसलिए फालतू का समय न बर्बाद करें, चुपचाप वही लिख दें। जैसे देखिए अगर लिखा है छः की घात चार सौ चौरासी, तो आप सोचेंगे सर ने कहा था कि लास्ट के दो अंक पकड़ने हैं, चार से भाग लगाना है, जो शेष आएगा वो लिखना है। तो ये टाइम बर्बाद हो रहा है कि नहीं? तो आपको ये ध्यान रखना है, इसकी घात कुछ भी लिखा हो ये वही आएगा, छः ही आएगा। जीरो एक छः पाँच, ये अंक ऐसे होते हैं कि इनकी घात कुछ भी लगी हो ये वही रहते हैं, इसलिए फालतू का समय बर्बाद ना करें, ध्यान रखिएगा। इसके बाद अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब देखिए ये तीसरे प्रश्न में क्या ये पूरा देखना है? नहीं, मैंने क्या बोला आपसे, मैंने ये बोला केवल दाएं हाथ से पहले अंक से मतलब है, बाकी सब फालतू हैं। यानी कुल मिलाकर के ये ऐसा लिखा है सात की पावर दो सौ पैंतालीस गुणा एक की घात बहत्तर, ठीक है। अब क्या होता है, जो घात लगी होती है उसमें केवल दाएं हाथ से दो ही अंकों को देखना है, दो अंकों को देखना है और फिर क्या करना है, चार से भाग लगा देना है और जो शेष बचे वही लिख देना है। तो चार पैंतालीस पे भाग लगाया, चार एक कम चार, फिर पांच उतारा, चार एक कम चार, शेष कितना बचा एक। ये सब ओरली कर आना चाहिए, धीरे धीरे आ जाएगा। तो सात की घात कितना हुआ एक। और अभी हमने पढ़ा है कि एक की घात कुछ भी हो क्या आता है, एक आता है। अब बताइए सात का गुणा एक में करेंगे तो कितना आएगा, सात आएगा। तो इकाई का अंक बस कितना आ गया, सात आ गया। इस तरह से निकालते हैं हम लोग इकाई का अंक। इस क्वेश्चन को आप लोग जरा खुद से बनाइएगा। हमको केवल किससे मतलब है, इससे मतलब है, इससे मतलब है, इससे मतलब है, दाएं हाथ से पहला अंक। और ऊपर किससे मतलब है, ऊपर केवल ऊपर के दो अंकों से मतलब है। तो देखिए यहाँ दो हैं, यहाँ दो हैं, यहाँ दो हैं, ठीक है। अगर कभी भी कहीं पर भी पांच लिखा है इकाई में, कितना लिखा है पांच, और यहां पर कोई भी संख्या सम संख्या लिखी है कहीं और पर भी, दो चार छह आठ जीरो, तो ध्यान रखिएगा हमेशा आंसर जीरो ही आएगा। क्यों? क्योंकि पाँच दूना दस होता है और इकाई में जीरो आता है, इसलिए हमेशा आंसर जीरो आएगा। तो उम्मीद करता हूं आज ये कॉन्सेप्ट सारा समझ में आ गया होगा। ये आपके लिए रूल्स हैं जो आप कभी अगर भूल जाते हैं तो इन नियमों से आप लोग दोबारा इन चीज़ों को रिवाइज कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए और कॉन्सेप्ट को लेकर के। Okay, thanks for watching guys.